नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. गुरुवार के दिन बड़ी पूर्णिमा है और पुरुषोत्तम मास की ये पूर्णिमा भगवान श्री हरि का महीना है, माँ लक्ष्मी का दिन है, क्योंकि पूर्णिमा तिथि माँ लक्ष्मी को बहुत पसंद है। अब इस दिन पूर्णिमा तिथि पर माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर आती हैं। आप एक छोटा सा उपाय करके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ प्राप्त कर सकते हैं। मान्यता है कि जिस घर में तुलसी होती है उस घर में सकारात्मक ऊर्जाएं रहती हैं, इसीलिए तुलसी जरूर रहना चाहिए घर में। लेकिन एक छोटा सा उपाय आपके जीवन में बड़ी खुशियाँ ला सकता है। अगर तुलसी पर जल चढ़ाते समय ओम का उच्चारण करें तो यकीन मानिए बुरी नज़र से बचते हैं। वैसे भी ओम शब्द में तो पूरा ब्रह्मांड समाया हुआ है, धन धान्य की वृद्धि होती है। तुलसी इस दिन देखिए, तुलसी का पत्ता आप जब भी तोड़ते हैं ना भगवान श्री हरि को, तो तुलसी का पत्ता चढ़ाना ही चाहिए, बहुत प्रसन्न होते हैं। तब तोड़ते समय आप प्रणाम कीजिए पहले, फिर तोड़िए। वैसे जीवन में सफलता पाने के लिए मंत्र भी लोग जपते हैं, जैसे ओम सुप्रभाय नमः, ओम सुप्रभाय नमः। इस मंत्र का जप किया जाए तो दोष नहीं लगता है तुलसी के पत्ते तोड़ने में। धन प्राप्ति के लिए बहुत सारे उपाय होते हैं। वैसे इस पूर्णिमा की रात में आप चाहें तो तुलसी के दो पत्ते अपने सर के पास रख के सो जाइएगा, अगले दिन उठाकर इसको मिट्टी में दबा दीजिएगा। इससे आप बुरी नज़र दोष से आपको मुक्ति मिलेगी और तमाम ग्रहों का शुभ फल भी आपके ऊपर बना रहेगा। लेकिन आइए जानते हैं तुलसी को छूकर क्या बोलना है। सबसे पहले इन बातों को देखिए। इस पूर्णिमा के दिन शाम के समय एक घी का दिया अपने घर में तुलसी स्थान पर जरूर जलाइए। तुलसी जहाँ पर आपके घर में पेड़ है। अब दिया जलाने के बाद आप यहाँ तुलसी जी की परिक्रमा कीजिएगा, ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते हुए, और फिर आप अपनी मनोकामना कहें। तुलसी जी को अगर आप मान लेते हैं आपने देखा नहीं, शाम हो गया है, रात हो गया है, तब तुलसी मत छुइएगा। तब तुलसी के पास की मिट्टी छूकर भी बोल सकते हैं। आप यहाँ पर कृष्ण शब्द का इस्तेमाल करें, क्योंकि कृष्ण शब्द एक महामंत्र है। कृष्ण कृष्ण कृष्ण, ये मंत्र आपके जीवन में चमत्कार करता है। जितने भी कृष्ण भक्त हैं आप देखिएगा, वो लोगों के चेहरे पे एक तेज होता है। इस मंत्र में ही जादू है। वैसे आप इस नाम को जरूर जपिए आज, और रात में सोने के पहले ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करना मत भूलिएगा। आज माँ लक्ष्मी पृथ्वी लोक पर भी आएंगी और हर किसी के घर में खुशियाँ भी देकर जाएंगी, इतना तो तय है। हर हर महादेव।